तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exservicemen भाइयों के लिए तीन नई Government Jobs के बारे में।
इस वैकेंसी की सारी डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉयड ऐप पे मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. ये ऐप सिर्फ Exservicemen भाइयों के लिए ही बना है, जिसमें Exservicemen को डेली जॉब्स एंड न्यूज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से या नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें CG Resettlement ऐप।
तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, Punjab public service commission PPSC की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों असिस्टेंट एनवायरमेंटल इंजीनियर पोस्ट के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जॉब दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको forty seven thousand six hundred rupees per month की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों पंजाब स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 32 वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें से दोस्तों पाँच वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई हैं। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 37 ईयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों के लिए एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 26 अक्टूबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में सिविल, केमिकल और एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की डिग्री की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए Exservicemen भाइयों को फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी पे करनी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है ये रिटर्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो कि पेन एंड पेपर बेस्ड होगी उसके बेस पे होगा। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो रिटन टेस्ट होने वाली है उसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, 480 मार्क्स के लिए एग्जामिनेशन होने वाली है, टू आवर्स की ड्यूरेशन होगी। यहाँ पे दोस्तों ये जो सब्जेक्ट्स हैं air pollution, solid waste management, hydrology and ground water, environmental and ecological studies, इसके लिए टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे 400 मार्क्स के लिए। और उसके बाद ये जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं general knowledge, current affairs, general mental ability, logical reasoning and quantitative aptitude, इसके लिए टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे 80 मार्क्स के लिए। उसके बाद दोस्तों आपकी इंटरव्यू होने वाली है 60 मार्क्स के लिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे।
तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, department of personnel and administrative reforms Pondicherry की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों अपर डिवीजन क्लर्क पोस्ट के लिए है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस जॉब के लिए दोस्तों आपको 25,500 से लेके 81,100 रुपीज़ पर मंथ की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों पौंडीचेरी स्टेट के लिए है, गवर्नमेंट सेक्टर की ये जॉब है। यहाँ पे टोटल 116 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से 12 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम एज 34 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों के लिए एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 31 अक्टूबर 2022 रखा गया है। इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे क्वालिफिकेशन में दोस्तों किसी भी बैचलर्स डिग्री की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब के लिए दोस्तों Exservicemen भाइयों को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेबल नहीं है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए ये रिटन एग्जामिनेशन के बेस पे होगा। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे इस एग्जाम में, 100 मार्क्स होंगे, 2 आवर्स की ड्यूरेशन होगी। सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो general mathematics, general science, general English, Indian history and geography, Indian economics, constitution of India, general knowledge, उसी के साथ करंट अफेयर्स, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। ये क्वेश्चन पेपर दोस्तों इंग्लिश या फिर रीजनल लैंग्वेजेस जैसे कि तमिल, तेलुगु और मलयालम में होंगे। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं तीसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, India security press ISP Nashik की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों जूनियर टेक्नीशियन पोस्ट के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जॉब दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको 18,000 से लेके 76,000 रुपीज़ पर मंथ की सैलरी दी जाएगी।
ये जॉब दोस्तों महाराष्ट्र स्टेट के लिए है और इस जॉब के लिए टोटल 85 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से आठ वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 25 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों के लिए एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 8 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में N C V T S C V T approved I T I certificate या फिर डिप्लोमा इन प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए Exservicemen भाइयों को टू हंड्रेड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी पे करनी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी उसके बेस पे होगा। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो इस एग्जाम में टोटल 120 क्वेश्चंस होंगे, 120 मार्क्स के लिए टू आवर्स की ड्यूरेशन होगी। सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे professional knowledge in respective trade, उसी के साथ general awareness, English language, logical reasoning, quantitative aptitude, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है, अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो।
तो दोस्तों ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।